हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. आज हम लोग बात करने वाले हैं AppSumo के black friday deals के बारे में। ये लाइव हो चुकी है अभी एंड यहाँ पर मोर देन 700 deals है एट प्रेजेंट। तो मैं पिछले लाइक सुबह से लेकर के पिछले एक दिन से लेकर के इसमें रिसर्च कर रहा हूँ कौन कौन सी deals है, कौन सी अच्छी है। उसके बेसिस पे मैंने कुछ सिलेक्टेड deals निकाली है जो कि अच्छी है, जो कि कुछ मैंने भी यूज़ करी है और कुछ के रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं और deals भी काफ़ी अच्छी है बेस्ड ऑन my research. तो उन सारी deals के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। एंड ये जो सारी deals है आपको हमारे ब्लॉग के ऊपर भी मिल जाएगी, ये वाला ब्लॉग अभी अपडेट हो जाएगा। एंड जो भी नई अगर कुछ deals भी आती है तो वो भी आपको लेटर इस पेज पे मिल जाएगी। अपार्ट फ्रॉम that दूसरी और भी lifetime deals है जो अभी चल रही है, जैसे कि क्लाउड स्टोरेज के ऊपर चल रही है, pCloud Icedrive, WordPress themes या फिर ग्रामरली के ऊपर या फिर पैबली के ऊपर। तो AppSumo से हट के जो deals है उसका भी आपको लिंक यहाँ पे मिल जाएगा नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे। तो you can go and check this one out, यहाँ पर वो सारी deals आपको मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं हम। जो हमारे पास सबसे पहली डील है वो है NeuronWriter की। NeuronWriter किस लिए यूज़ होता है? अगर आपने कभी सर्फर एसईओ यूज़ किया होगा या फिर कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन के लिए आपको टूल चाहिए तो NeuronWriter उसके लिए काफ़ी अच्छा टूल है। पहले ही आया था, मैंने इसका डिटेल रिव्यू भी किया था, मैं खुद इसको काफ़ी यूज़ कर चुका हूँ, इसका वीडियो रिव्यू भी है, आर्टिकल भी है। तो काफ़ी अच्छा टूल है, पहले आया था, बाद में चला गया था, अभी black friday पे फिर से आया, फिर से आ गया है। तो you can go with this one. And before I move on to the next one, एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है कि if you spend one fifty dollar plus तो फिर आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा ऑन black friday AppSumo पर। तो अगर ख़रीद रहे हो तो एक दो टूल्स एक साथ खरीद लेना। Next tool is WordHero A I content writer है। मैंने इसका रिव्यू भी किया था, पहले भी किया था, अभी भी वापस ये आ चुका है, पहले चला गया था। And this is one of the best A I content writing tool जो मैंने अभी तक यूज़ किया है। Lifetime deal के ऊपर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे आउटपुट्स भी देता है। तो इस प्राइस पॉइंट के ऊपर बहुत अच्छा है, इस प्राइस पॉइंट के ऊपर गो विथ it. अभी पहले अनलिमिटेड था, अभी अनलिमिटेड नहीं है, तो that's the sad part, लेकिन फिर भी इस प्राइस पॉइंट के ऊपर it is very good, go for it. <clears throat> Next is PepperType dot A I. मैंने इसका भी यूज़ किया है, इसका भी रिव्यू बहुत जल्दी आ जाएगा मेरे ब्लॉग के ऊपर। अभी फ़िलहाल आप लोग इसको ले सकते हो, इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, टूल काफ़ी अच्छा है, you I again काफ़ी अच्छा है। इसकी अगर मैं लिमिट की बात करूँ तो you will get fifty thousand total words per month. WordHero में we were getting twenty thousand plus words, तो PepperType में आपको थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है। नेक्स्ट is BrameWork, ये भी काफ़ी अच्छा टूल है, काफ़ी नया है, काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं। अगर आपको सिर्फ ब्लॉग पोस्ट लिखनी है और कुछ और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ ब्लॉग पोस्ट लिखनी है आपको अपने ए आई राइटर के through, then BrameWork is a good option. अगर आपको सिर्फ ब्लॉग पोस्ट लिखनी है तो इसकी रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं। एंड then यहाँ पर आपको फोर्टी थाउजेंड वर्ड्स पर मिल जाते हैं इनके एक प्लान के साथ में, और चाहिए तो you can stack it up. Next we have is WriteCream. WriteCream भी ए आई राइटर ही है। अगेन अगर आपको पहले के तीन चार टूल्स नहीं चाहिए तो WriteCream भी काफ़ी अच्छा है, इसमें भी काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ इसके आ चुके हैं। एंड पहले इसमें अनलिमिटेड था, I think, I am not quite sure, लेकिन अभी यहाँ पर आपको फोर लाख कैरेक्टर्स मिलते हैं। अभी कितने वर्ड्स हो रहे हैं ये इन्होंने नहीं बताया, अगर वो बता देते तो I think ज़्यादा अच्छा होता। Next is creator, dot A I. Again ये भी एक ए आई राइटर असिस्टेंट ही है, ये नया नया आया है, मुझे इसके बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है, बट इसके रिव्यूज़ मैंने देखे थे वो अच्छे थे। तो again if you don't want the tools जो इससे पहले मैंने मेंशन करें तो you can go with this one for A I writing. अब दूसरे टूल्स के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट is Switchy. Switchy हमेशा से ही AppSumo पर रहा है, ये आपको black friday के बाद भी मिल जाएगा। It is one of the best tools for custom links. जो भी आपको मेरे वीडियो के नीचे आपको लिंक्स मिलते हैं go dot Kripesh Advani dot com, वो Switchy से ही होते हैं। मैं खुद Switchy यूज़ कर रहा हूँ एंड Switchy का मैंने अबाउट अस पेज भी बनाया अपने इंस्टाग्राम के लिए। तो if you want you can go and check my Instagram. Instagram के बायो वाला जो पेज होता है, बायो पेज, वो मैंने अपने इंस्टाग्राम का Switchy से ही बनाया है। तो use Switchy to generate custom links, retargeting links. उसमें आप लोग पिक्सल्स भी ऐड कर सकते हो। इसका डिटेल्ड रिव्यू मैंने करके रखा है जहाँ पर मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, स्मार्ट पेजेस भी बताए हैं। तो go and watch this one out, it is really good for this value, go for it. Next is keyword research tool के बारे में बात करते हैं, एसईओ टूल्स के बारे में बात करते हैं। Next is BIQ B I Q, and this is a great tool right now if you need a tool for keyword research at affordable prices on a lifetime deal. तो डॉलर फिफ्टी में अराउंड मिल रहा है एंड इसमें आपको रैंक ट्रैकिंग ट्रैकिंग की फंक्शनैलिटी मिल जाती है, कीवर्ड रिसर्च की फंक्शनैलिटी मिल जाती है। तो दिस इज़ रियली गुड. और इसका जो सिंगल वाला प्लान है इसमें भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं। And if you want more rank tracking वगैरह अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो you can go with the stack कर सकते हो उसको। और रैंक इंटेलिजेंस इसमें सिर्फ वन टाइम क्रेडिट्स ही है, so that's a bummer, but apart from that ये टूल काफ़ी अच्छा है। Next is Squirrly S E O. I don't know इसको प्रोनाउंस कैसे करना है सही तरीके से, बट एस ई ओ के लिए वाला टूल भी अच्छा है, इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं। अगेन अगर आपको इसकी तरफ नहीं जाना है BiQ की तरफ, तो you can go with this one. ये भी अच्छा कीवर्ड रिसर्च आपको करके दे सकता है। रैंकिंग रैंक ट्रैकिंग का इसमें फीचर्स नहीं है, but keyword research, content optimization के इसमें भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो for that you can use rank tracking के लिए चाहिए तो उसके लिए RankTracker करके ये काफ़ी अच्छा टूल है। रैंक ट्रैक भी कर सकते हो आप लोग, अपनी रैंक भी ट्रैक कर सकते हो, दूसरे की रैंक भी ट्रैक कर सकते हो, कॉम्पिटिटर्स की भी देख सकते हो, बैकलिंक्स को मॉनिटर कर सकते हो, बैकलिंक्स चेक वगैरह कर सकते हो। तो ये वाला टूल उसके लिए काफ़ी अच्छा है और मतलब इंडस्ट्री में काफ़ी वेल नोन भी है, काफ़ी एस्टैब्लिश्ड भी है। तो रैंक ट्रैकिंग के लिए आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ थोड़े एक्सपेंसिव साइड पे लग रहा है, but it is worth it if you are into blogging और आपके बहुत सारे आर्टिकल्स वगैरह रैंक करते हैं या बहुत सारे ब्लॉग्स हैं। तो वन फोर्टी नाइन पे टेन डोमेन्स हैं, हंड्रेड कीवर्ड्स को ट्रैक कर सकते हो, दो कॉम्पिटिटर्स को देख सकते हो और ये सब फाइव थाउजेंड बैकलिंक्स भी मिल जाते हैं। तो it is value for money at this price point for lifetime. Next tool is Biteplay. अगर आपको यूट्यूब पे एसईओ करना है, विड आई क्यू और ट्यूब बडी दोनों अच्छे हैं। ट्यूब बडी का भी black friday ऑफर भी चल रहा है, उसके बारे में मैंने अपने ब्लॉग पोस्ट पे भी डाला था। लेकिन अगर आपको lifetime deal के ऊपर चाहिए तो Biteplay एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, मतलब एवरेज ऑप्शन है। It is nowhere close to vidIQ और ट्यूब बडी राइट now, लेकिन we can't ask for more at this price point. Dollar ninety nine में आ रहा है।
एंड इसमें आप लोग 500 वीडियो सर्चेस कर सकते हो, तो इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। और अगर आप लोग यूट्यूब पर एड्स भी रन कर सकते हो तो भी इस टूल का आप लोग यूज़ कर सकते हो। इसका भी डिटेल रिव्यू मैंने करके रखा है, आपको वो भी मेरे ब्लॉग के ऊपर मिल जाएगा Biteplay का। Next is Blurweb app, ये डॉलर नाइनटीन का आता है। अगर आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो और अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन हाइड करनी रहती है तो you can use this one. जैसे ये है, I am using this one currently, तो I can just simply hide this information. मैं काफ़ी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ तो ये वाला टूल मेरे, मेरे लिए काफ़ी काम में आता है। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो, जूम मीटिंग्स या एनीथिंग you do जिसमें आपको ब्लर करने की रिक्वायरमेंट रहती है, use this tool. Next is Ewww Image Optimizer. काफ़ी अच्छा इमेज ऑप्टिमाइज़र है फॉर वर्डप्रेस। वर्डप्रेस यूज़ कर रहे हो तो आपका इमेज ऑप्टिमाइज़र होना ही चाहिए। एंड ये वाला जो है it is good, ये आपको वेब पी इमेज भी बना के दे देता है as far as I know. Auto web P, yes, कोई इसमें नहीं, आपको इसमें सी डी एन भी मिल जाता है, इमेज भी कंप्रेस कर देता है। तो it is good, it is good alone for image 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 compress and auto web P, दोनों अच्छा है। लेजी लोड का भी फीचर मिल जाता है, तो you can use this. अगर आपके पास अभी तक कोई प्लगइन नहीं है जो कि वर्डप्रेस की इमेजेस को ऑप्टिमाइज़ करे तो use this one. Next tool is HappyScribe. If you want to convert your videos into audios तो फिर इसका यूज़ करो। मैंने इसका यूज़ किया है, काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप लोग कभी कुछ पॉडकास्ट कर रहे हो या you are just having some conversation, video conversation है जिसको आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में करना है, HappyScribe का यूज़ करो, काफ़ी अच्छा है। लास्ट black friday भी ये डील पे आया था, उसके बाद ये अब डील पर आ रहा है, तो गो विद this one. आप लोगों को डॉलर सिक्सटी नाइन में टू आवर्स का ट्रांसक्रिप्शन मिलता है। ये आपको थोड़ा एक्सपेंसिव लग रहा होगा, but compare to other softwares sixty nine dollars में दो घंटे हर महीने जो वापस से आपके आ जाएंगे, that is amazing for this price point. अच्छा है और टूल भी बहुत अच्छे से काम करता है, that's the best part. Then we have some monitoring tools. अगर आपको अपनी वेबसाइट का अप टाइम देखना है कि वेबसाइट डाउन तो नहीं हो रही है, तो उसके लिए एट प्रेजेंट यहाँ पे दो टूल्स है। एक Domain Monitor है, नेक्स्ट is Monspark. दोनों में से कोई भी ले सकते हो, इसके रिव्यूज़ एट प्रेजेंट ज़्यादा अच्छे हैं। एंड Domain Monitor शायद से I think अभी रिसेंटली ही यहाँ पर आया है। वन, वन मिनट मॉनिटर्स मिल जाते हैं आपको एंड हंड्रेड मंथली मॉनिटर्स, मतलब हंड्रेड मॉनिटर्स इस पर आप लोग डाल सकते हो, हंड्रेड डोमेन्स डाल सकते हो। Monspark पे we have seventy five monitors और इस पर आपको स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो एंड टाइम लिमिट नहीं बताई है इन्होंने। तो दोनों में से you can use any one of them for up time monitoring of your website if you want to. Next is Amz-Images. If you want to insert images in your WordPress web blog Amazon से, तो इंस्टेड कि आप लोग डायरेक्टली वहाँ पर जाके कॉपी पेस्ट करो उसका कोड, Amz-Image का आप लोग यूज़ कर सकते हो। मैं भी इसका काफ़ी यूज़ करता हूँ अपने बहुत सारे ब्लॉग्स में, काफ़ी अच्छा है। इससे मैं इमेज भी सिलेक्ट कर सकता हूँ कि मुझे कौन सी स्पेसिफिक इमेज चाहिए एंड ये इमेज इसकी बड़ी भी आती है। तो I am using this tool and this tool is great for this price point. इस पर एफिलिएट लिंक भी आपको ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है। इमेज को मतलब आप लोग काफ़ी इजीली इंसर्ट भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो। So I like this one and I think it's good value for money at this price point.
Next is WP-reset. क्योंकि मैं यहाँ पर बहुत सारी वर्डप्रेस वेबसाइट्स का यूज़ करता हूँ, होस्टिंग वगैरह टेस्ट करता हूँ, तो मुझे उसको रीसेट करने की भी रिक्वायरमेंट रहती है, इसलिए मैं इस प्लगइन का भी यूज़ करता हूँ, इस टूल का भी यूज़ करता हूँ। एंड ये मैंने काफ़ी पहले यूज़ किया था, जब पहली बार आया था तभी मैंने इसको परचेज़ कर लिया था। उसके बाद ये काफ़ी टाइम में काफ़ी टाइम आ चुका है बीच बीच में, एंड इसके काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ भी है। मैं खुद भी यहाँ पर इसको पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ। तो if you want to reset, recover, repair, backup वगैरह लेना है वर्डप्रेस का, तो यू कैन यूज़ दिस। ये प्योर बैकअप टूल नहीं है, लेकिन रिपेयर, रिकवर करने के लिए और रीसेट करने के लिए बेसिकली आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो, बैकअप के लिए भी यूज़ कर सकते हो, but it is not a pure backup tool, it is more of a reset या फिर restoration tool for WordPress. Next tool on our list is Acumbamail. If you want to send newsletters तो Acumbamail एक काफ़ी अच्छा टूल हो सकता है न्यूज़ लेटर भेजने के लिए। प्लस यहाँ से आप लोग लैंडिंग पेजेस भी बना सकते हो जहाँ से people can subscribe and then उसमें आप देख भी सकते हो कि कैसे कर रहा है। इसका जो एनालिटिक्स के ऑप्शन है वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे। तो अगर if you want some lifetime do tool right now, अगर आपको कन्वर्ट किट की तरफ नहीं जाना है, सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल की तरफ नहीं जाना है, लाइफ टाइम की तरफ जाना है, तो सेवेंटी नाइन डॉलर्स में ये एक अच्छा टूल हो सकता है। इसमें आपको ट्वेंटी थाउजेंड ईमेल्स आप लोग भेज सकते हो पर मंथ इस प्लान के ऊपर, एंड सब्सक्राइबर्स इसमें अनलिमिटेड है। और इसका एडिटर भी अच्छा है, ए बी टेस्टिंग भी अच्छी है और एनालिटिक्स भी अच्छे हैं। Next tool is getscreen.me. अगर आपने कभी टीम वीवर का यूज़ किया हो तो this tool is for you. It will help to control other laptop remotely या फिर अदर डेस्कटॉप। तो बेसिकली इसको ट्रबल शूटिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, फ्रीलांसिंग का काम करते हो या फिर क्लाइंट के लिए काम करते हो या ट्रबल शूट करना है आपको ऑनलाइन, तो ट्रबल शूटिंग में जो टीम वीवर था वो बहुत काम में आता है। एंड इस प्राइस पॉइंट पे ऊपर उसका एक अफोर्डेबल ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो इफ़ यू यूज़ दैट, या फिर अगर आपको ट्रबल शूटिंग वगैरह करनी पड़ती है दूसरे के सिस्टम में आपको बार बार उनको गाइड करना पड़ता है, इंस्टेड ये वाला टूल इंस्टॉल कर लो and you can control their system, और इसके जो फीचर्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। Get this one. Next is Depositphotos. AppSumo की एक कहानी रही है हर black friday की <laughs> कि Depositphotos आता है, इस साल भी आया है। तो if you want Depositphotos का आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। एंड इनके प्लान डिटेल्स की बात करें तो स्टैकेबल है, डॉलर थर्टी नाइन में आपको हंड्रेड मिल जाते हैं, dollar seventy eight, dollar one one seven. तो you have options for images. And ये इमेजेस भी है, मुझे कुछ खास पसंद नहीं है, बट ये इमेजेस का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा AppSumo के ऊपर। If you want you can check that out. Page ground पर भी है। मेरे हिसाब से फ्री पिक बहुत अच्छा है इमेज कलेक्शन के लिए, एंड एनवाटो एलिमेंट्स भी अच्छा है। एनवाटो एलिमेंट्स की भी डील जल्दी आ जाएगी, तो वेट फॉर दैट अगर इफ़ यू वांट इमेजेस या फिर stock videos. Next is Killerplayer. अगर आप लोग यूट्यूब वीडियोस को एम्बेड करते हो अपने वेबसाइट के ऊपर एंड यू डोंट वांट कि यूट्यूब की ब्रांडिंग आए उस पर, ऐसा लगे कि आपने खुद ने अपने प्लेयर में उसको प्ले किया है, ना कि आप लोग यूट्यूब का यूज़ कर रहे हो, तो you can use this Killerplayer. ये विस्टिया का ऑल्टरनेटिव है और काफ़ी अच्छा है, इसके रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे हैं एंड डॉलर नाइन्टी नाइन में मिलता है, नो डिफरेंट प्राइसिंग नहीं है, कोई स्टैक नहीं करना है, एक बार यूज़ करो, एक बार पे करो and you can use it on unlimited websites. Next we have is UTeach. If you want an online teaching platform जो कि Lifetime deal के ऊपर हो तो फिर आप लोग इसकी तरफ जा सकते हो। टीचेबल थिंकिफिक अगर आपको नहीं जाना है उनकी तरफ, टीचेबल थिंकिफिक की भी लाइफ टाइम लाइफ टाइम नहीं, black friday deals चल रही है, black friday ऑफर्स चल रहे हैं, दोनों मैं अपने ब्लॉग पे पोस्ट कर चुका हूँ। If you are interested you can go towards that, but if you want a lifetime deal तो UTeach एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। डॉलर नाइन्टी नाइन में you can have unlimited students, कोई स्टोरेज की यहाँ पे लिमिट नहीं है, ज़ीरो परसेंट कमीशन है, नो कोई ट्रांजेक्शन फीस नहीं है। तो you can integration में यहाँ पे पेपाल है, स्ट्राइप है बस, लेकिन आपको यूपीआई वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलता है। बट अगर आपके इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आ रहे हैं तो you can go with this one, कोई लिमिट नहीं है इसमें, सबसे अच्छी बात ये है। Next is TabExtend. Google Chrome use करते हो, अगर आपको एक टैब्स अपने अरेंज करने के लिए कुछ नई फंक्शनैलिटी चाहिए तो you can try this one, TabExtend dollar fifty nine में मिल रहा है। पहले भी आया था AppSumo के ऊपर, अभी वापस आ गया है black friday के लिए। तो इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, नोट्स वगैरह भी डाल सकते हो। तो अगर आपको टैब के थ्रू ही मैनेज करना है तो you can go with this one. Next we have is RoboMotion. It is for app automation. Desktop के ऐप्स जो होते हैं उसको आपको ऑटोमेट करना है, या फिर किसी ने कहीं पे क्लिक किया या फिर कुछ कॉपी किया उसके बाद ये होना चाहिए, तो ऑटोमेशन के लिए ये it's not for everyone. जो ऑटोमेशन में इंटरेस्ट रखते हैं, जो थोड़े गीकियर साइड पे हैं, they want to experiment with things, उनको कुछ ऐसी चीज़ मिल जाती है जैसे कुछ रिपीटेड टास्क होते हैं कि यहाँ से कॉपी किया तो आपको पता है कि वहीं पर जाके पेस्ट होना है, तो उस चीज़ को करने के लिए you can use this one. और इसकी खास बात यह है कि ये ऑफलाइन ऐप से ऑनलाइन में कनेक्ट हो जाता है, ऑनलाइन से ऑफलाइन में कनेक्ट हो जाता है, तो it's good for that, it's for the people who are into a geekier side. Next is Agiled. If you are looking for a C R M platform, C R M system की तरफ देखना देख रहे हो तो ये एक काफ़ी अच्छा टूल है अभी Lifetime deal के ऊपर। मैंने इसको यूज़ नहीं किया है बट सी आर एम में मुझे एट प्रेजेंट ये एक अच्छा टूल मिला है, इसके रिव्यूज़ भी बहुत अच्छे हैं। Next is WiserNotify. If you are having a e commerce website तो ये एक काफ़ी अच्छा टूल हो सकता है कि आपकी वेबसाइट पे किसने कब परचेज़ किया है, कितने लोग उस प्रोडक्ट को देख रहे हैं, कितना लेफ्ट बचा है, कितना आपका स्टॉक बचा है, कि कब ख़त्म हो रहा है, कितने स्टॉक्स रिमेनिंग बचे हैं। तो if you want to generate curiosity और एक सोशल प्रूफ देना है आपको, प्रूफ देने के लिए काफ़ी अच्छा टूल हो सकता है WiserNotify. डॉलर एट्टी नाइन में आपको मिल रहा है एंड एक लाख मंथली विजिट्स है, तो that's really good. Next is TruConversion. If you are into funnels, तो आप लोग फनल को अगर ट्रैक करना चाहते हो, उसके एनालिटिक्स चाहिए आपको, हीट मैप चाहिए, सेशन रिकॉर्डिंग चाहिए, एनालिटिक्स पूरी तरह से देखने हैं आपको, अच्छे से देखने हैं, तो ट्रू कन्वर्जन एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये आपकी फनल भी बना देगा एंड जो एनालिटिक रिपोर्ट देगा कि कहाँ पे क्लिक हो रहा है, कहाँ से ये पीपल एग्जिट कर रहे हैं, कहाँ पर सबसे ज़्यादा अटेंशन जा रही है, वो सारी चीज़ें आपको इस एनालिटिक्स मैप में दिख जाएगी। उनका माउस का कर्सर कहाँ से कहाँ पर जा रहा है, तो आप लोग इसको अपने लैंडिंग पेजेस को अच्छे से या फिर अपनी फनल्स को अच्छे से कन्वर्जन के लिए ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो।
Next is page screen. ये मुझे काफ़ी इनोवेटिव और नया सा टूल लगा है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया है। तो basically if there is any visual changes on a website and you want to track that changes, कि आपके कॉम्पिटिटर के उसने कुछ डिज़ाइन चेंजेस किए या फिर उसने कुछ एक नया एलिमेंट ले आया या फिर कुछ नया टेक्स्ट ले आया, तो ये आपको नोटिफाई कर देगा उसके लिए। अच्छा टूल है, कुछ इनोवेटिव सा दिखा मुझे यहाँ पर। Next is Flex Clip. Flex Clip एक ऑनलाइन वीडियो एडिटर है, यहाँ से आप लोग वीडियोस वगैरह बना सकते हो ईजिली। अच्छा टूल है ये, आ, इस प्राइस पॉइंट के ऊपर काफ़ी अच्छा टूल है। But I will also recommend to check out Canva. Canva में भी अभी नए अच्छे वीडियो एडिटिंग के ऑप्शंस आ चुके हैं, तो एक बार वो भी ट्राई कर लीजिएगा। Lifetime deals की बात हो ही रही है तो एक और पॉपुलर वेबसाइट है AppSumo जैसी, वो है पिच ग्राउंड। तो पिच ग्राउंड की भी यहाँ पर मैं एक दो deals को इंक्लूड कर लेता हूँ जो मुझे अभी अच्छी लग रही है। तो पिच ग्राउंड पर जो सबसे पहली डील है वो है वी मेकर। ये आता है एनी मेकर की तरफ से। इसकी जो खास बात है वो ये है कि आप लोग वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हो एंड then उसको ईजिली शेयर कर सकते हो। तो अगर आपने कभी लूम का यूज़ किया हो या if you want to share videos, उसको एडिट करके आपको क्विकली शेयर करना रहता है कि वो डायरेक्ट ऑटोमेटिकली क्लाउड पे हो जाए, you can share इस। अगर आपको ट्यूटोरियल्स भेजने रहता है, अगर आपको अपनी टीम को एक्सप्लेन करना रहता है, या if you want to have some any S O Ps या फिर ट्यूटोरियल्स, तो यू कैन यूज़ दिस. काफ़ी अच्छा ये। uh, मेरे पास अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ Berrycast. Berrycast is this.
तो मैं अभी यहाँ पर बेरी कास्ट का यूज़ कर रहा हूँ एंड मैंने सुना है कि बेरी कास्ट से ज़्यादा अच्छा है वी एम मेकर, तो वी एम मेकर या जो भी बोलते हैं V maker, sorry <laughs> it is V maker. तो वी मेकर ज़्यादा अच्छा है उससे, तो I use V maker instead of Berrycast. शायद से मैं बेरी कास्ट को यहाँ पर ड्रॉप कर दूँ, बट अभी तो वो चल रहा है तो मैं चलाता हूँ। <laughs> Next is Steve dot A I. ये भी एनीमेकर की तरफ से ही आता है। अगर आपको एंगेजिंग वीडियोस बनाने हैं, ए आई के थ्रू वीडियोस बनाने हैं, तो इसकी तरफ देख सकते हो। हालांकि इसके रिव्यूज़ कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं है, लेकिन V maker and this one Steve dot A I दोनों एक ही पेरेंट कंपनी से आते हैं, दैट इज़ एनीमेकर। तो काफ़ी एस्टैब्लिश्ड है ये लोग, मीन्स सेटअप है इन लोगों का, ऐसा नहीं है कि नया टूल आ रहा है, they are well established in their niche. Next is social media. अगर आपको शेड्यूल करना है तो सोशल व्यू एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। डॉलर फोर्टी नाइन में आपको इसकी Lifetime deal मिल रही है, you can check this one out. या फिर एक न्यू लिंक करके भी है, दोनों आपके सोशल मीडिया शेड्यूलिंग टूल्स ही है, आप लोग दोनों में से किसी की तरफ जा सकते हो। Next one is Ruttl. Ruttl is for अगर आपको डिज़ाइन फीडबैक्स देने, काफ़ी अच्छा टूल है ये, काफ़ी सारे लोगों को मैंने यूज़ करते हुए देखा है इसको। तो if you want to give feedbacks to design developer, development site पे हो या फिर वर्डप्रेस में काम करते हैं, आपके बहुत सारे क्लाइंट्स वगैरह हैं, या you have to means website related आपका काम है, तो रटल एक काफ़ी अच्छा टूल हो सकता है आप लोगों के लिए।
सो ये थी कुछ selected lifetime AppSumo deals. और अगर आपको और Lifetime deals जाननी है तो वो मेरे ब्लॉग पर आ जाएगी। AppSumo deals को भी मैं रेगुलरली अपडेट करता रहूँगा। ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है तो मैं इस वीडियो में और इंसर्ट नहीं करूँगा। जो मुझे अभी एट प्रेजेंट अच्छी लगी थी सिर्फ मैंने वही बताई है, और जो भी अच्छी आएगी वो ब्लॉग पर मैं अपडेट कर दूंगा। So keep checking that out, subscribe to the channel for more deals, more information. और भी deals आने वाली है, और भी वीडियोज़ आने वाले हैं। So thank you so much for watching. और अगर यहाँ तक देख लिया है तो थम्स अप तो दे ही देना भाई। Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Goodbye.